हेलो दोस्तो एक बार फिर हम आपका स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चानल फैक्ट वर्ल्ड पर जहां हम आपके लिए लाते हैं देशों दुनिया से जुड़े कुछ एंट्रॉस्टिंग फैक्ट में हम आपको कुछ ऐसे फलो के बारे में बताएंगे जिसके बारे म और फैलोरीडा में पाया जाने वाला ये फल आपने आपने ही लाजवाब हैं और हो भी क्यों ना क्योंकि ये फल हमारे स्वास्त के दृष्टी कौन से बहुत ही जादा फायदे मंद हैं ये फल डाइरिया के मरीजों के लिए किसी संजीवनी बूटी से कम नहीं हैं पेड़ पर उकता है जी हां आप इस पेड़ को देखिए इसको देखने के बाद ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि इस पेड़ पर कोई भी फल उक सकता है लेकिन ऐसा होता है और यहीं इस फल की सबसे वड़ी खासियत भी है दोस्तो साइफनियर नाम का फल काफी अलग किसम का होता है इसको देखने के बाद आप सोच में पढ़ जाएंगे कि यह फल है यह फूल दोस्तो अगर हम इसके टेस्ट की बात करें तो यह काफी मीठा होता है जो शायद आपकी मन को भी भा जाए दोस्तो इस फल के पत्ते और फलों की पत्ते भी काफी ज्यादा बड़े होते हैं इस फल की खास बात यह है कि यह पकते समय आम फलों की तरह ही दिखते हैं लेकिन पकने के बाद यह फूल की तरह फिल जाते हैं यह दोस्तो एक और ऐसे ही फल की तरफ नज़दारते हैं जो कि अफरिका में पाया जाता है यह फल काफी ही काटेदार होते हैं जैसा कि आप देखी रहे होंगे दोस्तो आपको बता दे कि इस फल का पेर हमारे लिए काफी जादा जाबदायक हैं क्योंकि इसकी पत्तियों स हम आपसे इतना ही कहना चाहते हैं कि अगर आप इस फल को खाते हैं तो अपने हादों की सीफटी जरूर रखें अगर हम इसके unique structure के बारे में बात करें तो यह बाहर से हलकी काटेदार होते हैं तो अंदर से soft और creamy और यह फल अपने आकार में काफी बड़ा भी होता है दोस्तो आपको बता दी कि फल जब पक रहा होता है तो इसका रंग हरा या भूरा हो जाता है और पकने के बाद लाल रंग का हो जाता है अगर हम इसके taste की बात करें तो यह काफी मीठा होता है तभी तो इसे south एशिया में इस फल की मदद से कई प्रकार की sweet dishes भी बनाये जाते ह दोस्तो आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment section में जरूर बताएं और वीडियो को like करना बिल्कुल भी ना मूले